जोंकूप एक नौती स्माइल के साथ कहने लगा ताई, बेबी गर्ल, अब तुम्हें मेरे साथ रोमांस करना ही होगा I want you badly ताई बेबी, मैं तुम्हें किसी भी हालत में अपना बना कर ही रहूंगा मैं तुम्हें इतना ज्यादा जेलास फिल कराऊंगा कि तुम्हें मेरे करीब आना होगा और मेरे साथ रोमांस करने में तुम मजबूर होगे मुझे किसी भी कीमत में तुम्हारे करीब जाना है तुम्हें अपना बनाना है तुम्हारे साथ रोमांस करना है अब ताई, सिर्फ और सिर्फ चोंको की होगे सिर्फ मेरी and I mean it और हम देखते हैं कि अगले दिन उनिवर्सिटी में ताई अपनी क्लास में चुपचब बैठी हुई थे और तभी क्लास में जीमीन और उसकी गर्लफ्रेंड यून जी आती है यून जी और जीमीन को पता था कि कल रात चुंकुक पाई के साथ अकेला था इसका मतलब उन दोनों के बीच में जरूर रोमांस हुआ होगा और इसलिए यून जी आकर पाई को ओटीच कहने लगी पाई कल रात तेरे और चुंकुक के बीच में क्या हुआ है हाँ मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ प्लीज मुझे बता ना जल्दी से जरूर जूंकुक ने तेरी हाथ पकरी होगी और फिर तीछे किसी भी दिया होगा ना और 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 क्या किया है जूंकुक ने प्लीज पता ना मुझे मैं और जीमीन बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं तुम दोनों की रोमांटिक मोवमेंट्स को सुनने के लिए पर ताई अचानक से रोने लगी और ये देखने के बाद जीमीन और यून जी बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गए जीमीन और यून जी क्या हुआ है ताई तु ठीक तो है ना जीमीन क्या हुआ है ताई क्या जूंकुक ने तुझे कुछ कहा है जिमीन, ताई, तुरो मत, मैं अभी उस चूंकुक की बच्चे से बात करता हूँ यून जी, हाँ बेबी चलो, मैं भी तुम्हारी साथ चलता हूँ उस चूंकुक की तो वो दोनों बहां से जाने लगे पर ताई ने उन दोनों को रोख लिया ताई, रुख जाओ तुम दोनों, चूंकुक ने कुछ नहीं किया है मैंने चूंकुक को ठपर मारी है और ये सुनने के बाद यून जी और जिमीन सौक हो गए वाट? जिमीन, तुने चूंकुक को? यून जी, क्या है ये सच है? ताई ने रोते रोते अपना सर हिलाया यून जी, पर ताई यसा क्या हुआ है कि तुमें चूंकुक को? ताई, कर रात चूंकुक ने मेरी हाथ पक ली और मुझे हाग भी किया यून जी और ताई, और उसके मुझे पप्पी भी थे जिमीन, क्या? ताई ने अपना सर हिलाया यून जी, तो फिर फिर तुने उससे धपड क्यों मारी? तुम उससे प्यार करती है ना? ताई, मुझे पता है उसने मेरे साथ रोमांस करने की कोसिस की मैं भी उसके साथ रोमांस करना चाहता था पर अब वो मुझे नहीं किसी और को प्यार करता है ना? इसलिए, मैं उसको रोकना चाहती थी उसने जब मुझे पप्पी की मैंने तफिर उससे माना किया था पर उसके नहीं सुना और फिर चुंकुक धिरे-धिरे मुझे टाच करने लगा और तब मैंने उसे रोकने की बहुत कोसिस की पर वो नहीं सुना और इसलिए मैंने चुंकुक को जीमीन तो ये बात है पर तो नहीं उसे थपड क्यों आरी वो तो तरी करीब आना चाहता था ना ताई मुझे पता है पर वो मुझे प्यार नहीं करता जीमीन और अब ताई दुबारा से रोने लगी और अब यूण जी ने उसे हग कर लिया और कहने लगी यूण जी ताई तो रो मत तुने बिलकुल भी गलत नहीं किया है तुने जो किया है बिलकुल ठेक है जीमीन पर बेबी जोंगो ताई की कईब आना चाहता था अगर वो ताई के साथ चोमांस करता तो वो ताई के प्यार में बढ़ सकता था ना यूण जी बेबी यूण जी बिलकुल गलत है ताई ने जो किया है बिलकुल ठेकिया है वो ताई से प्यार नहीं करता तो फिर ताई उसे क्यों बर में समदेता है जीमीन पर बेबी यूण जी जीमीना जीमीन ओकई बेबी तुम जो बोलोगी बोई के खे New यून जी ताई जोंगुक ने तुस्से कुछ कहा है क्या ताई उसने मुझे कुछ नहीं कहा वो बहुत ज़्यादा घुस्टा हो गया था मैं उसे बात करना जाती थी फिर जोंगुक जलने से वहां से चला गया यून जी तु रो मत ताई सब कुछ ठीक हो जाएगा जिमिन ओके मैं जोंगुक के साथ बात करूँगा ठीक है ताई ने मुस्कुराते हुए अपना सार हिलाया पर तरही क्लासरूम में जोंगुक की एंट्री होती है वो देखता है कि ताई अकेली एक सीट पर बैठी हुई है और उसके बेगल की जगा बिल्कुल खाली है और जोंगुक ताई की तरफ देखकर मुस्कुरानी लगा अब जोंगुक को ऐसे देखकर ताई बहुत ज़्यादा कंफूस हो गई उसे लगा कि जोंगुक उसके उपर खुस्ता नहीं है उसने ताई को माप कर दिया है जोंगुक धिरे धिरे ताई की तरफ देखकर एक नौकी स्माइल देने लगा और वो चल्दी से ताई के करीब आगया और कहने लगा जोंगुक बेबी, I am so sorry बेबी कर, I miss you too much I am so sorry बेबी ताई, जीमिन और यूंजी बहुत स्यादा सौक हो गया जोंगुक की मुझे ऐसी बात सुने के बात ताई अपने मन में ही सोचने रहा था जोंगुक मुझे सब के सामने बेबी का है क्यों बोल रहा है हाँ क्या जोंगुक भी मुझे से और अब जोंगुक ताई की तरफ देखकर एक naughty smile देने लगा और कहने लगा जोंगुक, what happens baby? जोंगुक, बेबी कर, I am so sorry, okay? अब आगे क्या होगा? क्या जोंगुक ने ताई को सच में माप कर दिया है? क्या अब वो ताई के उपर revenge नहीं लेगा? क्या अब वो आकर ताई की बगल में बैठ लेगा? और फिर जोंगुक ताई के साथ एक disc में बैठ कर दिस्क के नीचे से ताई के साथ फ्लाइटिंग करेगा? क्या अब वो ताई को बोल देगा कि भो भी ताई से प्यार करता है? या फिर ये सब कुछ करने के पीछे चोंगुक की कोई प्लान है? उसमें क्यों ताई को सब के सामने बेबी कार बोला है? अखिर चोंगुक की प्लान क्या है? वो क्या करना चाहती है? वो कैसे पाई को अपने करीब आने के लिए मजबूर करेगा वो कैसे पाई को अपना बनाएगा चौंकुक कैसे पाई को अपने साथ रोमांस करेने के लिए मजबूर करेगा और ये हम देखेंगे अगले पार्ट में जो बहुत ज़्यादा रोमांटिक और एक्साइटिंग होने बाला है